Our YouTube channel. Finally आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहा है सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों ने कुछ दिन पहले एक रजनीश सर द्वारा मैसेज देखे होंगे कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट BPSC tre 2.0 में जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट आनी है वह बीपीएससी आयोग के पास भेज दी गई है। लगभग 14,762 पोस्ट, उसका इंतज़ार कर रहे हैं कि उसका रिजल्ट कब आएगा। उम्मीद है आप लोगों का यही कि इसका रिजल्ट जल्द से जल्द आए और उसका भी काउंसलिंग हो और साथ ही साथ उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सब चीज़ कराकर स्कूल आवंटन या डिस्ट्रिक्ट आवंटन ये सब कंप्लीट किया जाए। लेकिन अभी तक सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर कोई अपडेट नहीं है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि जो शेड्यूल था 15 तारीख से जिन जो सफल स्टूडेंट थे जो bpsc tre 2.0 में सफल हुए हैं, साथ ही साथ जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट bpsc tre 1.0 का आया है, जो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख रहे हो, सप्लीमेंट्री रिजल्ट bpsc tre 1.0 में जो आई थी लगभग 2773 पोस्टों पर सीटों पर आई थी। तो इस कंडीशन में इनका अभी तक स्कूल आवंटन नहीं हुआ है, जो कि 15 तारीख से होना था। तो इसके बीच में बहुत सारे मैटर हुए हैं। जैसा कि आप सभी जानते थे कि KK पाठक सर जो है छुट्टी पर चले गए थे। अब जो है आज दिनांक 19 जनवरी है और आज के डेट में ही उन्होंने ये मतलब अपना फिर से पद पे वापस आ गए हैं और वे अभी तक शिक्षा विभाग में नहीं पहुंचे। उम्मीद है कि कल 10 बजे सुबह से जो है वे कार्य में लग जाएंगे। तो उनको कार्य में लगते ही आप लोगों का कमेंट है कि क्या अब जो है सप्लीमेंट्री रिजल्ट एक दो दिनों में आ सकती है, स्कूल आवंटन हो सकती है या नहीं। तो इन्हीं के ऊपर में चर्चा करने वाले हैं। साथ ही साथ देखने वाले हैं कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो आएगी 1 to 5, 9 to 10, 6 to 8, 11 to 12 सबसे ज़्यादा किस मतलब क्लास के लिए आएगी और साथ ही साथ उसका प्रोसेस क्या होगा और स्कूल आवंटन की जो प्रक्रिया है वो कहाँ तक गई है, उसका कब से शुरू होगा, इन सभी बातों पर आज मुद्दे चर्चा करने वाले हैं। इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो को बिना स्किप पूरे देखिएगा। इस चैनल के साथ नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और नोटिफिकेशन क्लिक कर लीजिए, क्योंकि आने वाला हर एक अपडेट आपको इसी तरीके से मिलती रहेगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर के। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि ये जो सप्लीमेंट्री आप रिजल्ट देख रहे हैं ये bpsc tre 1.0 का है, ठीक है ना। और इसमें 9 to 10 Hindi का हम ओपन करते हैं PDF, और इस PDF के माध्यम से देखेंगे कि आप लोगों का ये भी कमेंट था कि क्या मेरा हो पाएगा कि नहीं। आप अपना कटअप भी बताए हैं, कितने नंबर से छूट रहे हैं वो भी बताए हैं, डेट ऑफ बर्थ से बहुत सारे स्टूडेंट छूटे हैं वो भी बताए हैं। तो यहाँ पर साफ तौर पर कहना यह है कि देखिए पिछले बार जो रिजल्ट सप्लीमेंट्री रिजल्ट आई है 2772 पदों पर, इसमें से जिनका डेट ऑफ बर्थ से छूटा हुआ था उनका भी पूरा पूरी नहीं हो पाया है। तो इससे यह पता चलता है कि सेम नंबर पर कितने स्टूडेंट रहते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्टूडेंट आपको सेम नंबर पर देखने को मिल सकता है, 600, 700, 800, हज़ार हज़ार स्टूडेंट तक आपको सेम नंबर पर देखने को मिला है BPSC tre 1.0 में, उसी प्रकार 2 में भी हो सकता है। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह रहेगी कि किस कक्षा में कितनी सीट है, सीट के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर मान लीजिए कि सीट की संख्या ज़्यादा रहेगी तो वहाँ पर कट ऑफ एक नंबर कम जाने का चांसेस बन जाएगी, 1 या 2 नंबर तक कम हो सकती है। जैसे कि अगर मान लीजिए कोई भी स्टूडेंट जो फॉर्म फिलअप किया होगा वो जाहिर सी बात है वो बीएड किए होंगे और बीएड किए होंगे और जिनका स्टेट कंप्लीट होगा तो वे जो है तीनों जगह फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जिनका स्टेट कंप्लीट होगा उनका सीटेट भी कंप्लीट होगा, तो वो 6 to 8, 9 to 10, 11 to 12 के लिए एलिजिबल थे। तो वे एग्ज़ाम दिए, एग्ज़ाम देने के बाद में और जिनका अगर मान लीजिए कि मतलब जिनका अगर तीनों में जो सिलेक्टेड हो गए वो तो जाहिर सी बात है कि 11 to 12 he choice करेंगे, क्योंकि अपर क्लासेस है उनमें जाना पसंद करेंगे। बहुत ही रेयर केस ऐसा होगा जो 11 to 12 बहुत दूर दराजों में मिला है और 6 to 8 नज़दीक में मिला है, तो वे 6 to 8 या 9 to 10 join किए होंगे। इस कंडीशन से देखने से लगता है कि सबसे ज़्यादा सीटों की संख्या जो आएगी पूरक रिजल्ट में वह 6 to 8 में ही आएगी और 6 to 8 में उम्मीद है कि 1 से 2 नंबर कम जा सकता है। जो डेट ऑफ बर्थ से छूटे हुए उनका तो कंफर्म है, लेकिन 1-2 नंबर भी कम हो सकता है। अब कितनी कम होगी ये डिपेंड करेगा सीट के ऊपर, क्योंकि सीट अभी आया नहीं है कि कितने सीटों पर आनी है सप्लीमेंट्री रिजल्ट। सप्लीमेंट्री रिजल्ट तो आएगी 100% फिक्स है, क्योंकि यहाँ पर अतुल प्रसाद सर ने ट्विटर के साफ तौर पर क्लियर कर दिया है कि yes we are working for supplementary result. Supplementary result पर हम लोग वर्क कर रहे हैं और वे देंगे ही। और ये जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है सिर्फ और सिर्फ मल्टीपल रिजल्टों पर ही है। बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट रहता है कि जो फर्जी भी बाहर हो रहे हैं, जो काउंसलिंग के लिए नहीं पहुँचे, लगभग लगभग 21,000 स्टूडेंट काउंसलिंग के लिए नहीं पहुँचे हैं, तो क्या उस पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट आएगी कि नहीं? जी बिल्कुल उस पर नहीं आएगी, सिर्फ और सिर्फ मल्टीपल रिजल्ट पर ही आएगी। लेकिन किस क्लास के लिए कितनी सीटें हैं ये अभी रिक्तियाँ नहीं आई है, वो आएगी तभी यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट देखने को मिल सकती है। और उम्मीद है कि इसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा, आपको इंतज़ार करने की ज़रूरत है। जिस तरीके से BPSC tre 1.0 में बच्चे अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं, उनका अभी तक स्कूल अलॉट नहीं किया गया है और उनमें इंतज़ार करना पड़ रहा है, तो आपके हाथों में कुछ नहीं है। जब तक विभाग यहाँ पर शिक्षा विभाग बीपीएससी आयोग को कोई लेटर नहीं भेजेगी, दबाव नहीं बनाएगी या कुछ आदेश नहीं मिलेगा, तब तक वे अपने मन से रिजल्ट पब्लिश नहीं करेंगे और ना ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ना ही काउंसलिंग होगा। तो इसके लिए क्या आपको थोड़ा वेट करने की ज़रूरत है, ठीक है। दूसरी बात है स्कूल आवंटन को लेकर, तो स्कूल आवंटन जो है 15 तारीख से शुरू हो जानी थी, बट अभी तक स्कूल आवंटन नहीं हुई है, क्योंकि SCS के पद पर जो शिक्षा विभाग का कमान संभाली जाती है वे नहीं थे, प्रभार के रूप में थे कोई दूसरे, तो इस बीच में जो है स्कूल आवंटन नहीं हुआ है। और अब जो है यहाँ पर KK पाठक सर वापस लौटे हैं शिक्षा विभाग में और उम्मीद है कि 20 तारीख से वे शिक्षा विभाग में रहेंगे। तो फिर यहाँ पर मीटिंग होगी, किस तरीके से मतलब करनी है सब चीज़। तो उसके बाद स्कूल आवंटन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। उम्मीद है कि 20 तारीख के बाद ही, अब कब होगी ये तो पता नहीं है, लेकिन शिक्षा विभाग का जब भी आदेश आएगा मैं आपको देने का प्रयास करते रहता हूँ। साथ ही साथ कम्युनिटी पोस्ट में लगा देता हूँ, वहाँ से भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो जब मैं कम्युनिटी पोस्ट में पोस्ट करूँगा कोई भी चीज़ तो तब तक आपको दिखाई नहीं देगा जब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा। इसलिए मैं आप लोग सभी को बोलता हूँ कि इस चैनल के साथ जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि कोई भी अपडेट आएगी, कोई भी लेटर आती है, मैं उसको स्क्रीनशॉट लेकर कम्युनिटी पोस्ट में डाल देता हूँ ताकि आपका हर एक नोटिफिकेशन का पता चलते रहे, ठीक है ना। इसलिए ज़रूरी होता है कि आप सभी सब्सक्राइब रहिए और कर लीजिए और एक्टिव मोड में रहिए तब ताकि आपको पूरा लाभ मिल सके। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जिनका ज़्यादा नंबर है कम है, जिसका जैसे कि मान लीजिए 5 नंबर, 6 नंबर, 7 नंबर कम है, जिनका 4 नंबर भी कम है, जिनका 3 नंबर भी कम है, वो देखिए सप्लीमेंट्री रिजल्ट को तो इंतज़ार करना ही है, उसके अलावा कोई दूसरा रास्ता है नहीं। तो इंतज़ार करने के साथ साथ आप bpsc tre 3.0 का भी तैयारी करते रहिए। हो सके अगर इसमें आपका रिजल्ट आ गई तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं आई तो फिर आपका समय जो है अभी वेस्ट होते जा रही है। इसलिए आप लोग उसका भी तैयारी करते रहिए ताकि आपका जब उस समय एग्ज़ाम हो तो कोई भी प्रॉब्लम ना हो और आप लोगों के पास जो है अभी बहुत ज़्यादा समय है तैयारी करने का, तो ये अच्छा मौका भी है आप लोगों के लिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखिए बहुत सारे सीटें अभी भी खाली जा रही है, जैसे नियोजित शिक्षक जो पहले से थे वो भी इसमें आ गई है। तो फिर से जब स्कूलों की गणना की जाएगी कि किस इस विद्यालय में कितनी सीटें कमी है, तो फिर से सीटें जो है लगभग 50,000 से ऊपर ही देखने को मिलेगा। उम्मीद है कि 1 लाख के करीब में सीटें जाने के चांसेस है 1 से लेकर 12 क्लासेस तक। इसलिए आप लोग अब इसके बीच में जो अपेयरिंग वाले हैं उनको भी मौका मिल जाएगा, 21 जो 22 से 24 सेशन वाले हैं, साथ ही साथ जो सीटेट का एग्जाम अभी चल रही है, जो अपेयरिंग में जिसका सीटेट क्लियर नहीं था उनको मौका मिल जाएगा, स्टेट का फॉर्म फिलअप हुआ है उनको मौका मिल जाएगा। तो इन सभी मौक़ों को आप लोग जो है अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए ताकि आपको bpsc tre 3.0 में अच्छा मौका मिल पाए और आप आसानी से पार कर जाओ। क्योंकि अब जो है कंपटीशन थोड़ा टॉप होने वाली है, क्योंकि पैटर्न सभी को समझ में आ गया कि किस तरीक़े से एग्ज़ाम होती है, कहाँ से क्वेश्चन आए जाते हैं। तो आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, बिना पढ़े कुछ नहीं होगा क्योंकि कंपटीशन धीरे धीरे टफ होते जा रही है। यही था इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर फिर भी कोई भी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं उस पर फिर से एक वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।